दोस्तो जब भी आप लोग ट्रेन में सफर करते हैं तो आपके दिमाग में एक सवल जरूर आता होगा कि ट्रेन में चेन पूलिंग होते ही ट्रेन कुछ दूर जाके तुरंद कैसे रूख जाती है दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारे यूटूब चेनल को सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज आप लोग जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए देखिए जब ट्रेन के लोको पाइलेट ट्रेन में ब्रेक लगाते है तो ट्रेन धीरे धीरे रुखती है लेकिन जब कोई आतरी ट्रेन में चेन पूलिंग करता है तो ट्रेन कुछ दूर जाके तुरंद कैसे रुख जाती है चलिए आईए जानते हैं इसके बारे में आर्थिये रेलवे में ट्रेन के ब्रेक एर प्रेसर पर काम करते हैं जब ट्रेन के लोको पाइलेट ट्रेन को रोकता है तो लोको पाइलेट एर प्रेसर को धीरे धीरे छोड़ते हैं जिससे ट्रेन आने वाले इस्टेशन पर रुख जाती है लेकिन जब कोई आतरी ट्रेन मे तुरंत रुख जाती है ट्रेन की चेन मेन ब्रेक पाइप से जुड़ी होती है इन पाइपों के बिच हवा का दवा बना रहता है लेकिन पूलिंग करते हैं ये हवा बाहर निकल जाती है ट्रेन के जिस बोगी में चेन पूलिंग किया जाता है उस बोगी की सारी हवा बाहर न जाती है जिससे ट्रेन 400 से 500 मीटर दूरी पर जाकर तुरंत रुख जाती है